कि 11 साल की बच्ची जो है उसके साथ एक आदमी जो है उसके जो अंडरगारमेंट्स है वो सारे मतलब निकालता है, उसके बाद अपने कपड़े निकालता है और प्रिपरेशन ऑलमोस्ट पूरी होती है कि रेप ही कमिट करेगा। बट क्योंकि बच्ची जो है वो चिल्लाई, गांव वाले आसपास में आ गए, तो वो आदमी अपने जो ये दुष्कर्म करने का जो उसका पूरा वो था, मंशा थी, वो नहीं उसकी कंप्लीट हो पाई। अब प्रॉब्लम ये है सर, यहाँ पे जो कोर्ट का जजमेंट आया कंट्रोवर्शियल वो इसलिए है क्योंकि आप कोर्ट से इस तरह की जजमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। अब आप क्या चाहते हो कि वो रेप नहीं कर पाया, उसको अटेम्प्ट टू रेप की कैटेगरी में ना डालकर उसको outraging the modesty of women की कैटेगरी में डाला है। सेक्शन 354 जो है वो outraging the modesty of women की चीज़ें के डील करती है। इसमें क्या होता है कि सेक्शन 354 में जो मैक्सिमम सजा है that is 5 year, 5 साल की तक की सजा है। लेकिन जब आप अटेम्प्ट टू रेप का जब पर्चा लगता है किसी पे, तो वो लगता है section 376 read with section 511 of Indian Penal Code, क्योंकि अभी इंडियन पिनल कोड ही है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि एक लड़की अब इसके बाद मतलब इंटेंशन हो गई है, आदमी का पूरा जो दिमाग है उसने पूरा बना लिया है कि उस लड़की के साथ उसने दुष्कर्म करना है, उसके बाद उसने प्रिपरेशन पूरी कर ली है। अब आप यहाँ पे क्या अटेम्प्ट को मतलब और क्या उसने करना था ऐसा कि अटेम्प्ट कंसीडर होता। तो ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल जजमेंट है, क्योंकि कोर्ट की तरफ से जब इस तरह की जजमेंट आती है तो लड़कियों की जो सिक्योरिटी की, वुमेन एम्पावरमेंट की हम बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो सारी जो है वो एक किस्म पे उसमें क्वेश्चन मार्क लग जाता है, क्योंकि ये मतलब कोर्ट की तरफ से जब ऐसी जजमेंट आती है वो सच में अनएक्सेप्टेबल है।
देश में रेप की जो वारदातें हैं, घटनाएं हैं, वो कहीं ना कहीं बढ़ती जा रही हैं। और एक और मामला जब सामने आया कि 11 साल की फूल जैसी मासूम बच्ची के साथ रेप करने की कोशिश की जाती है और जब वो बच्ची चिल्लाती है और उसके बाद ये पूरा मामला जब कोर्ट तक जाता है और कोर्ट का जो फैसला आता है, सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। कोर्ट का क्या फैसला आया, इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ एडवोकेट Meenu Padha हैं। मीनू मैम, बताएं ये जानकारी कि ये बच्ची के साथ जो हुआ, क्या पूरी कहानी थी और क्या जजमेंट आई जिससे सब लोग हैरान हो चुके हैं?
सर, ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल जजमेंट है। जजमेंट कंट्रोवर्शियल इसलिए भी है कि 11 साल की बच्ची जो है उसके साथ एक आदमी जो है उसके जो अंडरगारमेंट्स है वो सारे मतलब निकालता है, उसके बाद अपने कपड़े निकालता है और प्रिपरेशन ऑलमोस्ट पूरी होती है कि रेप ही कमिट करेगा। बट क्योंकि बच्ची जो है वो चिल्लाई, गांव वाले आसपास में आ गए, तो वो आदमी अपने जो ये दुष्कर्म करने का जो उसका पूरा वो था, मंशा थी, वो नहीं उसकी कंप्लीट हो पाई। अब प्रॉब्लम ये है सर, यहाँ पे जो कोर्ट का जजमेंट आया कंट्रोवर्शियल वो इसलिए है क्योंकि आप कोर्ट से इस तरह की जजमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। अब आप क्या चाहते हो कि वो रेप नहीं कर पाया, उसको अटेम्प्ट टू रेप की कैटेगरी में ना डालकर उसको outraging the modesty of women की कैटेगरी में डाला है। सेक्शन 354 जो है वो outraging the modesty of women की चीज़ें के डील करती है।
इसमें क्या होता है कि सेक्शन 354 में जो मैक्सिमम सजा है दैट इज़ फाइव ईयर, पाँच साल की तक की सजा है। लेकिन जब आप अटेम्प्ट टू रेप का जब पर्चा लगता है किसी पे तो वो लगता है section 376 read with section 511 of Indian Penal Code, क्योंकि अभी इंडियन पिनल कोड ही है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि एक लड़की अब इसके बाद मतलब इंटेंशन हो गई है, आदमी का पूरा जो दिमाग है उसने पूरा बना लिया है कि उस लड़की के साथ उसने दुष्कर्म करना है, उसके बाद उसने प्रिपरेशन पूरी कर ली है। अब आप यहाँ पे क्या अटेम्प्ट को मतलब और क्या उसने करना था ऐसा कि अटेम्प्ट कंसीडर होता। तो ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल जजमेंट है, क्योंकि कोर्ट की तरफ से जब इस तरह की जजमेंट आती है तो लड़कियों की जो सिक्योरिटी की, वुमेन एम्पावरमेंट की हम बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो सारी जो है वो एक किस्म पे उसमें क्वेश्चन मार्क लग जाता है, क्योंकि ये अ, मतलब कोर्ट की तरफ से जब ऐसी जजमेंट आती है वो सच में अनएक्सेप्टेबल है।
ये मैम, ये मामला कहाँ का है और इसमें हुआ क्या था एक्चुअल में और कब हुआ था?
सर ये रिसेंट ही Rajasthan High Court की जजमेंट आई है। इसमें इसमें एक्चुअली में लड़की जो थी वो 11 साल की थी, उससे आदमी ने अटेम्प्ट किया, एक जगह उसको ले गया जहाँ पर उसने उसके कपड़े उतारे, अपने कपड़े उतारे, ऑलमोस्ट प्रिपरेशन उसने पूरी कर ली थी कि वो उसे रेप भी कर सकता था और शायद उसको मार भी देता, क्योंकि ज़्यादातर ऐसे केसेस में होता है कि बच्चियों को मार दिया जाता है बाद में ताकि वो मुंह ना अपना खोल दे या बता ना दे। तो वहां पर उसमें ऑलमोस्ट कर दिया था, बट लड़की ने गाँव में चिल्ला, उस वहां चिल्लाना शुरू कर दिया और आसपास के लोग जो है वो वहां इकट्ठा हो गए। अब वहां पे इकट्ठा हुए जो नीचे की कोर्ट में है वहां पे पर्चा 376 रेड विद 511 ही लगा, मतलब अटेम्प्ट टू रेप का ही लगा। लेकिन जब वो अपील करते करते हाई कोर्ट तक जब मुद्दा पहुंचा तो वहां पे एक अलग ही जजमेंट आई, दैट इज कि ये अटेम्प्ट नहीं है, ये जस्ट एक लड़की के साथ गलत व्यवहार हुआ है। तो आप अटेम्प्ट किसको मानते हैं? ये पूरी तैयारी है, उसके बाद भी अगर आप अटेम्प्ट टू रेप में, तो ऐसे तो लोग इतना सख्त कानून होने के बावजूद भी, सजा के बावजूद भी आप देखते हैं कि रेप के केस कम नहीं हुए हैं। निर्भया का 2012 में हुआ था, उसके बाद ऐसा नहीं है कि कम हुए हैं केस, केसेस बढ़े ही हैं। तो कहीं ना कहीं कानून होते हुए भी लोगों को ये पता है कि किसी ना किसी तरह हम वो चीजें सॉर्ट आउट करके निकल जाएंगे। तो मेरे को लगता है कि जब कोर्ट से, कोर्ट एक ऐसी है जिसको हम कहते हैं ना भगवान के बाद जजेस ही होते हैं, तो जजेस की तरफ से जब ऐसी कोई टिप्पणी आती है या इस तरह की जजमेंट आती है तो ये एक बहुत बड़ा मतलब मेरे ख्याल में दुर्भाग्य है हमारा।
अभी जिस तरह से आपने बात की, आप भी एडवोकेट हैं, ऐसे और कितने एडवोकेट हैं जो इस निर्णय से जो खुश नहीं है?
मेरे ख्याल में तो मोस्टली सर होने ही चाहिए एडवोकेट। क्या आम जनता भी इससे मैंने मतलब देखा कि मैं काफ़ी इसके बारे में जब पढ़ रही थी तो मैंने देखा कि आम जनता की भी जो है, इनफैक्ट आदमी, बच्चे, वो सब उनका यही कहना था कि यही अगर चीज़ें जो हैं आपके घर में किसी मेंबर के साथ हुई हो तो क्या आप इसी तरह का ऑर्डर पास करेंगे? तो मुझे नहीं लगता एडवोकेट ही नहीं, मैं कहूँगी कि समाज का हर एक इंसान जो है उसको इतना तो पता चल रहा है कि एक इंसान जब पूरी प्रिपरेशन कर रहा है तो आप उसमें अटेम्प्ट टू रेप ना मान के उसको सिर्फ कह रहे हो कि नहीं इसके साथ गलत व्यवहार हुआ है, तो इस तरह की जजमेंट जो है मुझे लगता है कि काफ़ी दुर्भाग्य पूरा जजमेंट।
अभी जिस तरह से ये मामला आपने बताया, क्या लग रहा है कि हमें अपनी बच्चियों को भी सावधान करने के लिए क्या कुछ जो है उनको समझाना होगा या क्या कुछ?
सबसे पहले तो कानून तो है, हर एक सब्जेक्ट पे हमारे देश में कानून है, बट द प्रॉब्लम इज़ लोगों को अवेयरनेस नहीं है, जिसके लिए सर मैं यूजुअली बात करती हूँ, बच्चे जो हैं सादी भाषा में कानून का थोड़ा बहुत उनको जानकारी होनी चाहिए कि सपोज अगर एफआईआर ऐसा कोई इंसिडेंट उनको पता है तो इमीडिएटली अपने नियरेस्ट थाने में जाके एफआईआर रजिस्टर्ड कराओ। बाय चांस पुलिस वाले एफआईआर रजिस्टर्ड नहीं करते हैं तो आपको पता है लीगल सर्विस अथॉरिटी होती है, डालसा होती है, हर एक कोर्ट में फ्री लीगल एड मिलती है। आप इमीडिएटली वहां जाके कोई वकील को मतलब जो है डालसा में जाके अप्लाई करो, आपको मुफ्त वकील मिल जाएगा वहां से अपना। ज़्यादातर चाइल्ड अब्यूज के केसेस में स्पेशली जो अठारह से नीचे के, चाहे लड़के के साथ कुछ गलत होता है, लड़की के साथ होता है, बच्चे जो है वो शर्म करते हैं घर में बताने में ना ऐसे इंसिडेंट। उनको पता है कि माँ बाप भी बोलेंगे कि नहीं ऐसे ही है, मतलब चुप रह तू, समाज में वो नाम खराब होगा, ये वो। यहाँ पे बच्चों के साथ साथ माँ बाप की भी जिम्मेवारी है कि अगर बच्चा आपको डर डर के कुछ बता रहा है, उसको उसको पूछो प्रॉब्लम क्या है, उसकी बिहेवियर में अगर एकदम से चेंज आ गया है, उसको पूछो कि प्रॉब्लम क्या है।
तो उसको पूछो।
और जैसे ही अगर इस तरह का उसके साथ कुछ गलत हुआ है, इमीडिएटली पुलिस में एफआईआर रजिस्टर्ड करवाओ, इमीडिएटली मतलब जो है अपने इस क्राइम को छुपाओ मत। मैं ये जो एनसीआरबी वगैरह के डेटा रिलीज होते हैं sir, national crime record bureau के, इसमें वो केस होते हैं जो रिपोर्टेड हैं। हमारे जे में भी ऐसे मतलब एज अ लॉयर हमें पता चलते हैं, ऐसे बहुत सारे मैटर होते हैं जहाँ पर लोगों के साथ चाइल्ड अब्यूज बच्चों के घर में होता है, लेकिन वो रिपोर्ट ही नहीं करते पुलिस में, इस डर से कि नहीं समाज क्या कहेगा, कोर्ट कचहरी के कौन चक्कर खाएगा, पुलिस वाले कहीं वो मोलेस्ट ना करें वगैरह वगैरह, बहुत सारे रीजंस हैं। तो मुझे लगता है as a parent, as a teacher आपकी ये जिम्मेवारी है कि बच्चे को और ज्यादा, क्योंकि लाइफ टाइम उसके लिए ये ना एक मेंटल ट्रॉमा बन जाएगा, क्योंकि एक बच्चे के साथ आप गलत कर रहे हो किसी भी तरह से, तो आप वो कैसे समझते हो कि वो बच्चा कभी खुल के बात कर पाएगा अगर आप उस इंसिडेंट में उसको आपने खुलने नहीं दिया, अपनी जस्टिस के लिए बोलने नहीं दिया।
बिल्कुल सही बात तो कही। अगर आपके बच्चे के बिहेवियर में कोई चेंजेस आती है तो आप पूछिए उसे, अपने बच्चा या बच्ची को कि आखिर क्या कारण है। कुछ भी हो सकता है, कुछ भी कारण हो सकता है, कुछ उनसे ज़रूर जानिए। लेकिन मीनू मैम ने भी बहुत अच्छे से समझाया कि अपने बच्चों को जो है खुलकर जानकारी लीजिए, उनको दबाव नहीं। और जो भी कुछ इस तरह की जो मामले सामने आए, क्योंकि इन्होंने भी सही बताया कि कुछ मामले तो रजिस्टर्ड होते हैं जो सामने आ जाते हैं, कुछ ऐसे केसेस वो ज़्यादातर ज़्यादातर संख्या में ऐसे केसेस होते हैं कि सामने नहीं आते।
रूरल एरिया में तो ज्यादातर होती है सर। रूरल एरिया में लोग, अर्बन एरिया में क्या होता है, लोग पढ़े लिखे होते हैं, समाज वगैरह थोड़ा देखा होता है। रूरल एरिया में क्या होते हैं, लोग ना दबा देते हैं चीजें। इनफैक्ट रेप भी कमिट हुए हैं, कुछ ऐसे इंसिडेंट मुझे भी पता है जहां पे रेप तक कमिट हुआ, बट उसकी फैमिली ने लड़की की सपोर्ट नहीं किया और फिर लड़की ने किसी तरह जो है हिम्मत जुटा के अ, मतलब आगे प्रोसीड किया, लेकिन फैमिली ने सपोर्ट नहीं किया कि नहीं अ, क्योंकि ये नोन पर्सन था तो समाज में नाम खराब होगा, तेरे से कोई शादी नहीं करेगा। इस तरह की स्टेटमेंट घर वालों की तरफ से आई है।
लेकिन ये कहीं ना कहीं पेरेंट्स भी इस बात से कहीं ना कहीं डरते हैं, क्योंकि समाज में रहना है और उसके बाद समाज में अगर ये चीज़ें सामने आ गई तो आगे शादी भी करनी है, ये भी एक चैलेंज।
सर, अगर आप इस तरह के घिनौने अपराध को भी इग्नोर कर रहे हो अपनी बच्ची, आप कैसे एक्सपेक्ट करते हो कि आप अपनी लड़की के साथ तो गलत कर ही रहे हो, पता नहीं जिसने कि उसके साथ गलत किया आगे वो किसके साथ और गलत करने वाला है।
और गलत करेगा।
तो आपका एज ए जिम्मेवारी सिटीजन ज्यादा बनती है। आपकी बेटी की शादी हो ही जाएगी जब होनी होगी, बट सिर्फ बेटी की शादी को अपने दिमाग में रख के आप कितनी लड़कियों के साथ गलत कर रहे हो, तो ये आपको समझना चाहिए as a citizen of this country.
बिल्कुल सही कहा। और ये जो मामला सामने आया है, इस मामले को लेकर जो है अब बहुत सारे जो है एडवोकेट की बात करें या बहुत सारे समाज के लोग भी जो हैं इस फैसले से कहीं ना कहीं नाखुश हैं। लेकिन जिस तरह से ये वारदातें बढ़ती जा रही हैं, कानून तो सख्त है ही। उम्मीद करते हैं आप अपने बच्चों को पूरे तरीके से समझाएं और उन्हें जो भी उनकी प्रॉब्लम्स हैं उन्हें समझें और उनके जो प्रॉब्लम्स हैं वो दूर करने की कोशिश करें, ताकि पूरे हिंदुस्तान में रेप जैसी वारदातें बिल्कुल ना के बराबर हों। इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, देखते रहिए जम्मू नाउ न्यूज़, ताकि हर एक अपडेट्स आप तक प्रॉपर फैक्ट्स और फिगर के साथ पहुंचे। धन्यवाद।